आई स्वेंट्स इन दिस बूस्टर चेक्ट लिस्ट आप रिविव और अल्टरनेटिंग करेंट रैदर अल्टरनेटिंग करेंट एक बहुत ही छोटा था सेक्षिन है फॉम दे पॉइंट आप यह जातर कोशन्स जो आते हैं वह सिंपल सिरीज सर्किट के आते हैं या फिर आ सब्सक्राइब करेंगे जिसके ऊपर कई बहुत सब्सक्राइब करेंगे जिसके ऊपर कई बार कोश्चन्स रहते हैं बट येस एसी में बहुत इंपॉर्डेंट है कि आप कॉंसर्ट वीडियो को अच्छी तरह से देख लीजिए वह अपने आप में जीएडवांस की सारी चीजों को कवर अप करता है बाकी काम इस बूस्टर चेक्लिस से आपको मिल जाएगा औ तो लेट उस स्टार्ट विद्ध क्विक EMI रिव्यू और अल्टरनेटिंग करें थैंक्यों बोजी स्वंट्स मैंने ऐस यूजवल जैसे बूस्टर चेक्लिस में मैं करता हूं अपना सैचुरेशन लेवल बाडी का लो कर दिया है ताकि कहीं पर इस्ट्रेक्शन ना हो और कोई भी वर्ड मेरी बाडी के पीछे ना छुपे तो जस्ट फोकस अन दिस छोटी सी बूस्टर चेक्लिस्ट है इन विच्ट विद्ध के अंदर दो सेक्शन रहते हैं और वी कंसिडर मोशनल एमफ और हाफ बी ओमेगा एल स्क्वाइर और अल्रेडी एलेक्ट्रमाइटिक की बूसर चेक्लिस में चीजें कवर्ड हैं लेकिन यहां पर कुछ चीजें रिपेटिटिव होंगी लेकिन कुछ चीजें काफी अच्छी आपको समझ में आने वाली हैं तो आई स्ट्रॉंगली प्रफर कि आप शॉर्ट नोट बना रहे हैं तो इस चेक्लिस को बहुत है तो फ्रेश अब्जाब करेंगे तो clicking ability जो stimulation है वो काफी बढ़ेगा आपका और दूसरी चीज़ यहां पर हम बात करते हैं self and mutual induction cases already मैं यह कह सकता हूं कि time varying magnetic field के cases previous checklist में कुछ elementary level पर मैंने बता दिये थे अदर्वाइस advanced illustration book से follow कर लो that will help you a lot in understanding all the things so this is better for you alternating current में दो ही चीज़े हमारे काम आती है one is phasor analysis दूसरी हम बात करते है resonance and bandwidth of rlc circuit phasor analysis के साथ में आपको power understanding भी होना जरूरी है power and power factor यह चीज़े मैं पढ़हूंगा नहीं क्योंकि already concept videos में covered हैं और revision checklist में बहुत अच्छे से ले रखे हैं तो आप वहां से review कर लिज़े यहां पर कुछ cases हम देखेंगे theoretical level के उपर बागी AC का कोई typical question कभी नहीं आता जो आते हैं वो comfortably you'll be able to manage but yes I suggest alternating current के waves में infuse होके कई तरह के questions आ सकते हैं phasor analysis और इसके लावा मैं कहूंगा phase analysis question phase analysis questions का मतलब होता है कि अगर current हमार पास दिया हुआ i naught sine of omega t plus phi so इस तरह के case में current कितनी देर बाद i naught by 4 हो जाएगी तो वह हम circular motion analysis से जो SHM में oscillation waves में किया उससे review कर सकते हैं कि यहां पर i naught will be the amplitude the phasor is rotating at angular speed omega so t time बाद अगर यह theta angle गूम गया वेर theta is equals to omega t value of i will become directly i naught cos theta या i naught cos omega t लिख सकते हैं तो time यहां पर आ जाएगा theta का value calculate कर लिए i ko i naught by 4 रखके i naught cos omega t लिख लो या इस i की value अगर i naught by 8 है तो हम क्या कर सकते हैं cos theta को directly we can write as i naught by 8 upon i naught it is 1 by 8 theta is equals to cos inverse of 1 by 8 and here we can calculate time as theta divided by omega ऐसे time analysis हम कर सकते हैं this is the case we have already studied in SHM concept videos में भी मैं अच्छे से explain कर चुका हूं और booster of oscillation wave में भी ले चुका हूं तो यह ध्यान रखना AC में जितने भी waveforms हैं वो SHM वाले concept के उपर आ सकते हैं तो यह चीजे दिमाग में बठा के चलेंगे कभी phase analysis के question complex आते हैं तो SHM format से हो जाएंगे आई यह take up करते हैं fundamental cases but more theoretical in EMI review and AC थैंक यू पो जी इस वरण सबसे पहले हम लेता है concept of electromagnetic breaking it is a theoretical concept but logically इसके उपर कई तरह के numerical situations या कभी काफी heavy situations भी बना जी जाती है electromagnetic breaking is basically based on lean's law we can directly write this based on lean's law अगर मानले एक छोड़ा सा concept लेते हैं एक disc है हमार पास यह disc अपने axle के about omega angular speed से freely rotate कर रहे है इस rotating freely now if it is rotating freely in this situation अगर यह metal की बनी हुई है और इसके सामने यहाँ पे अब एक bar magnet लेके आ गए हम initially bar magnet दूर थी इसके पास लाए so जो magnetic field यहाँ पे इस metal disc के उपर पास होगा we know well it will produce induced currents और induced currents क्यों induced होती है induced current induced होती है magnetic field को oppose करने के लिए क्योंकि magnetic field पहले नहीं था अब यह पास आ रहा है तो यह magnetic field यहाँ पे increase होना शुरू होगा when magnet is coming close तो एक तो induced current close होगी क्योंकि magnet pass आया दूसरा यह disc rotate हो रही है तो the section of disc is also cutting these magnetic flux तो automatically यहाँ पे इस तरह के आप यह कह सकते है currents induced होना शुरू होंगे जो इस disc को oppose करना शुरू करेंगे यह disc जिस direction में गुम रही है उसके opposite direction में force और torque develop करना शुरू कर देंगे अगर यह disc right side से देखने पर anti clock wise गुम रही है तो magnetic field के cut होने के वैसे जो induction हो रहा है वो अपने cause को oppose करेगा और cause है rotation of this field and bringing close to the magnet of magnet pass लाए तो oppose होगा और magnet लागे रोक दिया तो भी rotation की वैज़े से oppose होगा दो factors यहाँ पर है so what will happen in the situation यह torque इस disc के rotation को oppose करेगा और धीरे धीरे यह retardation angular retardation के वैसे यह disc रुख जाएगी यहाँ पर मैं ज्यादा चीज़ें लिखोंगा नहीं this understanding is more important for you so this is called magnetic breaking अब इस breaking को और strong करना है तो conductivity of disc बढ़ा देंगे तो यहाँ पर current ज्यादा होगी torque increase हो जाएगा so यहाँ पर हम यह कह सकते हैं कि जो breaking होगी this breaking will be proportional to conductivity अब बात यहाते है why it is directly proportional to conductivity तो आप यह कह सकते हैं जो torque होगा वो current के proportional होगा current होगी emf upon resistance और r होता है rho l by a तो rho is 1 by sigma तो यह directly proportional ही relation निकलेगा breaking मतलब यहाँ पर torque की बात करेंगे और angular acceleration alpha की बात करेंगे तो वो conductivity के proportional जैसा relation straightforward बनेगा इसी तरह से magnetic breaking में हम बात करते हैं मान लेते हैं एक coil है हमारे पास this coil is oscillating as a simple pendulum हम यह चाहते हैं इस coil का जो oscillation है if it is really oscillating in vacuum there is no resistance force acting on it और इसको break करना है आप यहाँ पर कोई भी magnetic field लगा गो in any direction be in any direction क्योंकि coil का plane change हो रहा है तो किसी भी direction में भी लगाएंगे तो flux तो cut होगा flux cut होगा तो EMF induced होगा EMF induced होगा तो current develop होगी क्योंकि close coil है current develop होगी in whichever direction current would be developing it does not make any difference we can directly state कि यह induced current अपने cause of induction को oppose करे और cause of induction oscillation क्योंकि भाई अगर रुकावा होता तो oscillations नहीं होते induction भी नहीं होता flux constant रहता तो क्या होगा यहाँ पर due to applied magnetic field oscillations will damp out this is a very important point to be understood और अगर यह coil पूरी नहीं होती क्टी भी होती तो भी क्या oscillation damp होते है नहीं होते क्योंकि क्ती भी coil में current induced नहीं होता है that is a very important point and the same is the concept we can write same concept is used in quick damping of moving coil galvanometer अपने moving coil galvanometer पड़ा होगा moving coil galvanometer में there is a damping की using moving coil galvanometer में damping की होती है जो कुछ नहीं करती वो सरफ short circuit produce करती है अगर एक moving coil galvanometer की oscillate कर रहे जो ballistic galvanometer में बहुत ज़्यादा काम आता है क्योंकि ballistic galvanometer is the highly sensitive galvanometer mirror और बहुत ही low constant के spring से वो mirror oscillate हो रहा होता है so in that case जो coil होती है उस coil को damp करना जरूए नहीं तो बहुत देर तक उसका spot oscillate करता रहता है reading oscillate होती रहती है तो जैसे हम short circuit की दबाते हैं तो galvanometer की coil में current flow होता है magnetic field में current flow हो रही है और coil oscillate कर रही है तो suddenly वो damp हो जाती है so that is a point which is very very important बहुत सारे ऐसे केसे हैं लेकिन मैं सिर्फ आपको idea दे रहा हूं कि कैसे electromagnetic braking का concept यूज होता है अभी तो electromagnetic braking आपके automobile में भी यूज होने लगी है कि जब brake लगाया जाता है तो sudden magnetic field आता है जो car के tires को brake कर देता है अगर conductivity बहुत हाई है तो electromagnetic braking is much efficient compare to friction braking क्योंकि friction braking में गाड़ी के tire में wear and tear काफी हो जाता है electromagnetic braking wear and tear से free होती है ते लौट आप concept यूज स्टेडी बेस्ट आए आगे बढ़ता है थैंक्यों बोजी सिमिलर एक केस होल लेते हैं ब्रेकिंग का ही बट इस पर कई बार questions आ चुके हैं तो you need to be careful एक बहुत ही long metal cylinder या यह करें metal की shaft बनी हुई है इसके ऊपर से हमने इसमें एक तो piece of iron drop किया और एक magnet drop करी what will happen iron piece drop करोगे तो यह straight गिरता जाएगा और finally यहाँ पे इसका acceleration equals to g होगा until come out with some velocity equals to you can write root 2gl if l is the length of this cylinder if it is very large तो बहुत high speed से निकलेगा but in case of a magnet जब यह magnet यहाँ पर fall कर रहा होगा तो हम अच्छी तरह से जानते हैं कि इस magnet का जो magnetic flux होगा इसकी surrounding में यह वाला magnetic flux क्योंकि magnet move कर रहा है या relatively देखें magnet के respect में cylinder उपर move कर रहा है और relative motion से metal का cylinder है तो eddy currents डवलप हो इसे EMF induction भी बढ़ेगा क्योंकि rate of change of flux through this cylinder is increasing और speed बढ़ने के साथ resistance force बढ़ेगा और यह तब तक बढ़ेगा जब तक की mg को balance नहीं कर लेता तो अगर यह बहुत लंबा है कई बार ऐसा given होता है very long यहाँ पर जो magnet in such situations बाहर आएगा तो यह तर्मिनल स्पीड से बाहर आएगा क्योंकि after some time what will happen यह हम यह कह सकते हैं after some time resistive force will be balancing the weight क्योंकि resistive force will depend on the rate of change of magnetic flux which is intercepted with the walls of this cylinder so certainly in this situation this will increase at some point of time when it will balance mg after that terminal speed will be attained so this is what you need to keep in mind basic चीजें अगर यह short भी होता है तो भी हम यह कह सकते हैं कि यह terminal speed नहीं भी हुई even if velocity of magnet is less than terminal speed मतले हैं मान लेते हैं कि terminal speed attain होने से पहले cylinder खतम हो गया then also you need to keep in mind जो magnet की velocity होगी वह less than V iron होगी iron की जो speed होगी इससे कम होगी that's what you need to keep in mind so चोटी चोटी चीजें दिमाग में बठा के रखने हैं more than one choice correct में इस तरह के कई questions आ जाते हैं तैंकियो बोजी इससी sequence में एक चीज़ ओड लेते हैं because the chapter is very important from the point of view of such theoretical questions jumping disk over coils इस पर बेस कई बार questions अलग-अलग तरह से पुछे जा चुके हैं say there are two coils C1 and C2 और इन coils के ऊपर रखी गई हैं दो identical disks D1 and D2 फरक हैं इनकी resistivity rho x और rho y अलग-अलग हैं अगर इन coils के अंदर हमने यहां पर दोनों में आई current pass कराया suddenly so due to a current आई यहां पर magnetic flux डवलप होगा इसमें भी fire डवलप होगा इसमें भी fire डवलप होगा तो sudden flux आने की वैसे disk D1 D2 में eddy currents डवलप होंगे और यह इस disk H1 height पे jump करके पहुंच जाती है और यह वाले disk H2 height पे jump करके पहुंच जाती है say if H2 is greater than H1 और यह jump क्यों किया उसका reason आपको clear होना चाहिए जैसे current flow कराया sudden flux आया sudden flux change means suddenly current induction होगा और opposite current की वैसे in a very short period of time an impulse will be generated impulse पे mathematical questions भी बताता हूं मैं किस तरह के आता है पहले इस logic को समझो so this will take a jump तो understood है जिसने speed ज्यादा attain करी होगी उसकी height ज्यादा होगी if H2 is greater than H1 we need to relate resistivities तो इसको थोड़ा understand करते हैं आप यहाँ पे सबसे पहले यह कह सकते हैं जो impulse लगेगा J तो impulse की value already हमने theoretical level पे करी भी है this is proportional to the charge passed in the coil जितना charge pass होता है उसके proportional होता है भी अब यह आया कहा से पहल तो इस दिमाग में रखो because next slide के अंदर हम going to explain कि charge pass पे impulse proportional dependency कहां से आई तो अगर किसी भी case में impulse निकालना है तो charge पे depend करेगा इसको अब charge pass को integration of IDT और it is I into delta T भी लिख सकते हैं को उनकी short period of time है now in this case q pass के अगर हम बात करें तो q का value या q pass का value लिखा जा सकता है chain in flux upon resistance this is what you already studied मैंने पहले भी कहा तो revision checklist के फंडे दिमाग में अच्छे से होने चाहें because this booster checklist we are stepping ahead for brain stimulation in g advanced level problems तो basic theory आने चाहें so if it is delta 5 by r r is rho l by a तो आप यहां से directly कह सकते हैं q is inversely proportional to the resistivity in this situation अब आप देखिए जो impulse आएगा impulse is proportional to q pass and impulse g is equals to mv तो यहां पर आप कह सकते हैं जो speed attained होगी it is proportional to q pass और it is inversely proportional to rho मलब जसकी resistivity ज्यादा है उसकी speed कम होगी तो if h2 is greater than h1 this implies rho 2 is less than rho 1 directly हम यहां पर state कर सकते हैं तो एक field develop हो यह जैसे अपने पिछले के सेंज में भी करा कि अगर रिजिस्टिविटी कम होती है तो सड़न एडी करेंट ज्यादा डवलप होती है डेंपिंग फास्ट हो जाती है उसी तरह से उसका vice versa is also true कि अगर रिजिस्टिविटी कम होगी करेंट ज्यादा फ्लो होगा induce current ज्यादा होगा तो sudden impulses ज्यादा लगेंगे और यह ज्यादा दूर तक drag हो जाएगा ज्यादा जू तक jump ले लेगा तो यह basic चीज़ें दिमाग में अच्छा से इसको बिठा के रखना है करने के जरुवत पड़ सकते हैं थैंक यू बहुजी स्टूंट एक सिट्विशन देते हैं magnetic impulse को understand करने के लिए there is a u-shaped wire जो दो container जिसमें mercury fill किया हुआ है उसमें dip हो रही है और इसका mass M है and the containers are connected wire resistance are with the battery now we consider this wire to be a perfect conductor हम क्या करते हैं there is a magnetic field in inward direction कि जो key k है question बना देते हैं if k is closed for a short time delta t point height to which wire w will jump यह वाली wire w है यह कित्ती height तक jump करेगी यह निकालना है अब जब सबसे पहले अगर हमने इसको close किया तो यहां पे current flow होगी i i का value हम लख सकते हैं v by r which flows for a very short time delta t जैसे यह current यहां पे pass होगी so this wire due to inward magnetic field of right hand palm rule से निकाल सकते हैं magnetic force experience करेगा यहां पे b i l if l is the length of this wire and this force acts only for a time delta t तो हम यह कह सकते हैं यहां पे directly impulse of magnetic force in this situation is given as b i l delta t already in case of magnetism booster checklist similar चीज़ हमने करी हैं but you need to be careful this is b i l delta t यहां पे कोई induction concept यहां पे कोई induction concept यह नहीं होरे but this is very useful for you b i l delta t will write as m v and this will give you the value of v is equals to b i delta t को आप charge pass भी लख सकते हैं q pass can be written as i delta t so this becomes bq this bql divided by m so आप impulse की value bql भी दिमाग में बिठा सकते हैं in case of a charge pass through a conductor is q तो इस पे जो impulse लेगा वो bql लगेगा so bql by m is v height attained can be written as v square by 2g directly you can write like this fine students इसी sequence में next concept लेते हैं अपन magnetic impulse होने डिसक अभी हमने बात करी थी linear motion की अब हम बात करेंगे rotational motion की same keys अगर की को close करेंगे तो यहां पे there is a conducting disc अगर यहां पे conducting disc है जिसकी circumference एक conducting ring से जुड़ी वे this metal ring in contact with the disc इसका purpose सरफ इतना सा है कि अगर यहां पे अगर इस key को इस key को अगर यहां पे close किया जाता है तो जो current flow होगी वो current यहां पे radially distribute होगी that is specified in the question की current radially flows out in the surface of disc और finally current pass on होता है so key को वापस से यहां पे switch on किया है for a time delta t only अब हमें यह कालना है question मानलो हम से push ले आता है find angular speed attained it by disk इस disk की वज़े से इस disk में कितनी angular speed attain होगी और यहां पे जो charge pass होगा q passed आप directly लेख सकते हो v by r into delta t current into delta t is the charge pass through it अब अगर i pass हो रहा है तो magnetic field यहां vertically downward direction में अब हम देखें तो इस पे magnetic torque कितना लगेगा let us consider a small elemental section which is of angular width d theta so इस section के अंदर current pass होगी d i यह वाली current होगी d i and this i can write i divided by 2.2 d theta क्योंकि मैं मान रहा हूँ कि current uniformly radially distributed है तो इस element के उपर magnetic force लेगा वो लेगा b into d i into r और जो force act करेगा field downward current इदर है तो central point के उपर लेगा d f और यहां पे जो torque आयेगा d 2 which i can write as d f into r by 2 so this comes out to be b r square by 2 multiplied by d i now if we integrate it for the whole segment of 2 pi angle or whole disk in that case you can write when you integrate net torque यहां पे जो value निकल के आयेगी this will be integration of d torque and this will be b r square by 2 multiplied by integration of i d theta by 2 2 pi and limit from 0 to 2 pi to theta 2 pi cut by r square by 2 so if here it is the torque we can simply write torque multiplied by delta t is the angular impulse or gain in angular momentum which is equals to i omega so for this we can write half m r square into omega so when you put it over here it gives b q r square by 2 which is the angular impulse delta tally a relation which is half m r square omega so here we can cancel omega value directly q b by m that's it simple case q b by m about angular impulse आई अब बात करते हैं वापस से कि अगर यहां पे electromagnetic induction को account किया जाए क्योंकि omega angular speed में attain हो गई क्योंकि यह सब process quick भी है अगर यह continuous omega से घूम रहा होता तो क्या होता that's what is to be accounted over here also let's have a look on the same situation modified with electromagnetic induction accounting into it thank you पोजी तो इस तो एक ओर थोड़ा elaborated case है उस पे बात करते हैं same situation है लेकिन अब हमने की को T equal to 0 पे close कर दिया तब यहां पे torque act करता है अभी just now I have discussed you just have a look on this the torque value we have calculated as BIR square by 2 तो यहां पे जो torque आएगा BIR square by 2 because हम disc को perfectly conducting मानके चल रहा हैं तो this will be equals to half MR square alpha पिछले case में की delta T time के आद खोल दीती है अगर permanently closed है तो continuous torque रहेगा तो torque will cause angular acceleration तो आप देखे हैं R square cancel होगया I upon M this is the angular acceleration बट अब यहां पे I क्या होगा क्या इसको हम V by R ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं क्योंकि अगर omega angular speed से disc घूम रही है तो disc में एक EMF भी induced होगा और induced EMF in rotating disc जब हम बात करेंगे तो यह induced EMF होता है half B omega R square R यहां पे radius ले रहे हैं R1 resistance मान लेते हैं ताकि कोई confusion ना हो so half B omega R square यहां पे rotating disc का emotional EMF होगा जो हम already theoretically cover कर चुके है in concept video as well as in revision checklist तो यह चीज़ ध्यान में रखनी है और हमें पता है यह जो EMF होगा यह external battery को oppose करेगा आप चाहें तो निकल के भी देख सकते हैं इस element के अंदर क्योंकि field downward direction है move यह इधर हो रहा है तो यहां पे minus इधर induced होगा plus इधर induced होगा you can see the battery is opposed by this EMF this implies we can directly write circuit current होगी V minus half B omega R square divided by R1 R यहां पे मैं disc की radius ले रहा हूँ R1 is the resistance I am taking इस case में भी आप resistance को चाहें तो R1 ले सकते हैं so that you should not get confused radius R है और यह resistance R1 है conceptual understanding is more important if we have got the current we can put the current over here to angular acceleration आपके पास आ जाता है B upon M R1 multiplied by V minus half B omega R square so alpha is linearly dependent on omega अब आप क्या कर सकते हैं इसको D omega by DT लिख सकते हैं फिर D omega एक तरफ DT एक तरफ करके जब आप integrate करेंगे तो omega as a function of time आ जाएगा और यह exponential function बनेगा तो इस quite obvious क्योंकि अब यह बिना सोचे बता सकते हैं क्योंकि जह जैसे time बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे due to alpha omega बढ़ेगी omega बढ़ने से यह value बढ़ेगी और थोड़ी देर बाद यह इसको balance कर देगे और जैसे both of these gets balanced omega will attain a terminal angular speed so omega as a function of time आएगी और यहाँ से हम निकाल सकते हैं finally omega t that is terminal angular speed will be attained और अगर यह निकालना है कि terminal angular speed क्या होगी तो यह आप directly यहाँ पे calculation कर सकते हैं from this relation omega t is attained when battery voltage balances or it is compensated or perfectly balanced by half b omega r square so omega terminal आप attain कर लेंगे 2v upon b r square this is the final result for this case तो इस तरह की चीज़ें आपको ध्यान में रखनी हैं base point वही का वही है कोई नई changes नहीं है और torque अगर निकालना है तो किसी point पे torque calculation की जा सकती है that will depend on the value of current और current भी यहाँ पे change होती जा रही है तो जैसे भी current flow होगी तो net magnetic flux through coil अगर बात करेंगे तो यह जित्ता नीचे जा रहा है उत्ता उपर आ रहा है बहले यह time के साथ change हो या ना हो flux will remain zero so आप directly इंवर्ड इंवर्ड इंक्रीज हो रहा होगा अगर यह inward इंक्रीज हो रहा हुगा अगर यह inward increase हो रहा है, this all depends on the factor, accordingly the time function is changing, तो अगर यह invert decrease हो रहा है, तो यहाँ पर anticlockwise current induced हो जाएगा, this implies anticlockwise current will be induced, it all depends कि location of wire का है और उस wire के वैसे कितना flux change हो रहा है, और अगर यह decrease हो रहा होगा, invert है और यह decrease हो रहा है, this implies understood है, अगर invert decrease हो रहा है, तो invert increase करने की question करेगा, तो clockwise current will be induced, this is what you need to keep in mind, इसी तरह से यहाँ पर हम यह कह सकते हैं, अगर यह wire यहाँ के बजाए यहाँ पर होता, तो in this situation 5 coil जो होता, वो outward होता, dot होता, क्योंकि left वाला portion जादा है, and correspondingly आप दोनों cases handle कर सकते हैं, कि increase होता, तो क्या होता, decrease होता, क्या होता, मैं सरफ theoretical stimulation के लिए question दिया है, ताकि आप understanding build करने की किस तरह के cases आ सकते हैं, और आ चुके हैं, उनी से ही कई सारे cases हमने build up किया हैं, तो यह चीज़ हैं दिमाग में रखने हो, तो यहां पर दोनों में से एक possibility होगी, F constant होगा या velocity constant होगी, either of these which will be applied on this wire, जिसकी वैसे wire PQ slide करेगा, तो यह cases आप अच्छी तरह से देखने हैं, तीनों तरह के cases मैंने अलएड़ी अलग-अलग form में, advanced illustration में ले रखे हैं, तो advanced illustration book regularly follow करने हैं, और इसकी जितनी भी possible varieties हैं, वो फदग galaxy volume 3B के अंदर सारी चीज़े mention है, तो जो इस्ट्वेंट upcoming, जिए एडवांस के लिए follow कर रहे हैं, जिनका exam अभी recently नहीं है, वो फदग galaxy volume 3B को लगातार focus करने, सारे cases यहाँ पर cover up हो जाते हैं, तो इस्ट्वेंट यहाँ पर बात करें, if V is constant, तो it is quite understood कि constant V के case में जो EMF across P की होगा, वो होगा BVL, और inward magnetic field अगर यहाँ पर B apply किया गया है, तो in that case आप यह देख सकते हैं, right word जा रहा है, तो यहाँ पर P positive होगा, Q negative होगा, तो यहाँ पर current इस direction में flow ना शुरू होगी, तो EMF BVL है, in case of R, यहाँ पर current को directly लग सकते हैं BVL upon R, in case of capacitor charge plus Q minus Q और current को आप लिखेंगे DQ by DT, in case of inductor यहाँ पर आप लिखेंगे LDI by DT is the EMF across inductor which is balancing BVL और अब जो equations बनेंगी इनसे correspondingly solve करेंगे और जो भी result आएगा वो निकालेंगे and you just consider this wire as equivalent to a battery of EMF BVL along with an internal resistance R अगर इसमें internal resistance है तो यहाँ plus small R हो रहाँ है बाकिये चीज़ें सारी analyze हो जाएंगे और इसके cases में already advanced illustration में भी ले चुका हूं फज़िग गेलक्सी concept videos में भी ले चुका हूं फज़िग गेलक्सी volume 3B में भी यह सारी चीज़ें mentioned हैं, so that's what you need to keep in mind, now apart from this अगर force constant है तो क्या होगा तो फिर calculation पूरी बदल जाएगी, क्योंकि force constant है तो relation तब भी यह use होंगे लेकिन force equation बनेगी यहाँ पर हम यह कह सकते हैं, if F is given as a constant this implies, here we use F minus BIL is equals to MA क्योंकि इसके ओपर हमेशा backward direction में BIL force भी लगेगा तीनों case में, अगर velocity constant दिये तो we are least bothered about कि ओ constant कैसे रखी गई है question में V constant दे दिया, तो लेना है फिर BIL का कोई significance नहीं है लेकिन अगर force constant है तो F minus BIL में लेंगे फिर A को आप DV by DT लिखें या इसको V DV by DX लिखें correspondingly इसको solve करके फिर analysis से result निकलेगा that's what is important analysis सारे हमने किये हैं, अब इसमें ये मैंने flat case लिया है, ये inclined plane पे भी हो सकते हैं तो Mg का sine theta count हो जाएगा, BIL का भी कोई component हो सकता, अगर magnetic field plane के perpendicular नहीं है तो like अगर इस तरह की situation है ये case तो already मैंने लिए बटा आप यहां पे इसको R, C या L कुछ भी मान सकते हैं, say this is an inclined plane at an angle theta, magnetic field vertically आप है, और wire यहां पे है, और अगर ये V से इधर जा रहा है, this P, Q, तो सबसे बड़ा difference तो यहां पे क्या आजाएगा EMF हो जाएगा आपका B, V की जगे आप यहां पे V का cos theta use करेंगे, this is B, V L cos theta, V का V cos theta मैंने use किया है, क्योंकि B के perpendicular component लेते हैं दूसरी चीज़ इस पे B I L horizontal लगेगा, तो upward direction में इस बड़ा बी B I L का sin theta तो विल राइट M G downward act करेगा, एक तो M G sin theta, plus external force अगर F लग रहा है minus B I L sin theta is equal to, sorry this B I L cos theta, if this angle is theta, B I L cos theta is equals to M A, तो equation F minus B I L M A की जगे बनेगी, वही equation components को आप carefully use करेंगे, EMF induce भी जो होगा, B V L cos theta हो जाएगा, इन तीनों equations में, तो I have given you a core idea about all type of cases, जो rails पे based आते हैं, जो questions बहुत frequently आ जाते हैं, इसका धान रखना in case of inductor यह भी बहुत important है कि अगर constant force है, तो in case of F constant यहाँ पे oscillations start हो जाते हैं, और oscillation time period अपने आप जवाब इस equation को elaborate करेंगे, तो SHM की differential equation बनेगी, जिससे आपका time period निकल जाएगा, तो यह धान रखना है, यह already cases advanced illustration में लिए हैं, book में भी PG volume 3B में हैं carefully overview ले लना है, क्योंकि इसी तरह की चीज़ें पूशी जाते हैं Students, when we talk about inductor, RL circuit मुझे पता है, अपने current growth decay of RL circuit base level पर पढ़ लिया होगा, revision checklist में भी cover कर रखा, that section I won't repeat over here, वो चीज़ें मैं चाहूँगा, आप अच्छी तरह से videos, एक case में भी ले लूँगा, लगिन important section over here is energy and flux and active inductors, that's what you need to understand अगर हमार पास कोई एक inductor है, self induction, L है और यहां dot बनाया, means current flow हो रही थी इसमें पर already इसमें I not current last flow हो रही थी, तो इसमें stored energy होगी, half L I not square और इसमें जो flux होगा that we can write as L I not लेकिन flux retained रहेगा, अगर इसके अंदर कोई core है और magnetic magnetization के लिए कोई magnetic material भरा हुआ है तो, और हम ideal conditions में मान लेते हैं कि इसका flux और energy decay नहीं होती, इसमें sustained रहती है, जबकि practical conditions में ऐसा नहीं होता, thermal agitation से हमेशा decay out हो जाती है हम ideal condition में मान कहलते हैं अगर इस inductor को हमने क्या किया, एक resistance के साथ और एक दूसरे inductor के साथ L' के साथ connect किया along with a switch, so एक ही concept आपको धहन में रखना है, when the switch is closed, तो सबसे पहली चीज़ जैसे ही हम यहाँ पर switch को close करेंगे, तो current इस inductor से flow होनी चाहिए, यह अकेला inductor होता है, तो हम इस बात को समझते हैं, कि in case of a single inductor, हमेशा जो current flow होती है, जो initially flow रही होती है, लेकिन अगर एक और inductor है तो sudden current flow जो होती है, उसको oppose कर देता है, और हमको पता है एक जो sudden opposition होता है, it is like an inelastic collision, जिसमें sudden energy dropage हो जाता है कई बार, जो जब भी कोई inductor को दूसरे inductor के साथ sudden connect किया जाता है, तो यहाँ पर flux inertia count करते हैं, so just after closing the switch आप यह चीज़ जान रखे हैं, initial flux li not था, this must be equal to final flux which will be l plus l dash into i final, यहाँ से आपके आपके i final आएगी और यह i final होगी at t equal to 0 पर जब यह switch close होगी और उसके बाद वो current यहाँ पर flow होगी and this will start digging out across resistance R and further at t equals to 0 plus अगर हम देखेंगे, तो in that condition t equals to 0, अच्छा यहाँ पर यहाँ भी condition हम लेके चलते हैं, flux remain constant, यह condition हम यहाँ पर लेके चलेंगे, अपने इसले बस में, इसी limitation के ओपर cases को हम को handle करना है, there are more cases linked with this, वो सारी चीज़ें हम अभी discuss नहीं करेंगे, otherwise with the magnetic materials, the cases will be different, यहाँ पर हम सरफ flux constant के cases, यह flux conserved के cases की बात कर रहे हैं, so further at t equal to 0 plus, अगर हम बात करें, तो हम current का value लिख सकते हैं, and the way current decays out is, i0 e2 power minus rt divided by l की जगे, l plus l dash लोगे, क्योंकि 2 inductors जब series में होते हैं, so in that case, we'll be considering them with an equivalent inductance, l plus l dash, और इसके आगे plus minus 2 m लग जाता है, depending on if mutual induction is present or not, यह चीज़ें base theory में हम cover कर चुके हैं, तो अभी सरफ आपको यह flux conservation वाला logic ध्यान में रखना है कई बार parallel inductors भी होता है तो वहाँ पे भी current अगर i1 i2 होगी तो it is such that flux will remain that's what you need to use in such limiting conditions Thank you boji, so quickly to and some advance rl transients भी बात करते हैं, जिन पे cases भी आ जाते हैं कई बार और कई बार यह दिमाग को open करने में भी circuits बहुत काम करते हैं instead of a simple rl circuit यहाँ पे एक battery connected है तीन resistance और एक inductor से और यहाँ पे t equal to zero पे switch को close किया और हमको निकलना है resistance में current as a function of time inductor के across potential difference as a function of time या कुछ भी पूछा जा सकते हैं हमको तो circuit को solve करना है so in that case इसका method one तो हम यहाँ पे apply करेंगे simply हम inductor को open कर देंगे across terminals a and b तो इस a और b terminals को अगर open कर दोगे यहाँ पे यह resistance r बचा this is another resistance r and this another resistance r बैटरी का internal resistance zero मानेंगे तो we will also consider battery as a short circuit तो यहाँ पे internal resistance across a b आप देखोगे so this r and r is in parallel is r by 2 in series with r so this comes out to be 3 r by 2 कई students जिनको यह चीज समझ में नहीं आ रही है they need to understand and watch our previous videos in concept video section और in advanced illustration to understand how I applied Thevenin's method यह method one I am using Thevenin's method of equivalent battery that's what I am doing तो battery com short circuit क्यों कर रहे है मैंने already explained किया r by 2 आ गया अब इसके बाद e और b क्या cross battery का potential difference अगर देखा जाए तो second हम यह ले सकते हैं if it is there this is r, this is r this is a, this is b so this r will not have any current through it if inductor is removed and a and b are open so यह r और r के के समें potential difference across a, b अब देख सकते हैं it is b by 2 so in this situation from here and here the equivalent circuit we are getting is a battery of b by 2 in series with the resistance 3 r by 2 and here terminals b and a are there and we connect the inductor so this is the way how equivalent battery is drawn so अब यहाँ पे जो current flow होगी यह current होगी inductor वाले current i l so i l आप लख सकते हैं जो हमारा relation है current growth का l r circuit में this is v by r so this is v by 2 upon 3 r by 2 into 1 minus e to power minus r t by l to 3 r by 2 l this is what we'll use this is v by 3 r 1 minus e to power minus 3 r t by 2 l और अगर यहाँ पे time constant की बात करेंगे तो time constant will be equals to 2 l by 3 r जहाँ पे exponent power becomes the unity that's important so time constant यहाँ जाएगा circuit का current through inductor यहाँ अब current through inductor आगी तो अप अराम से current through this resistance i2 as a function of time निकाल सकते हैं i1 as a function of time निकाल सकते हैं by using Kirchhoff's current law और चाहें तो i1, i2 और i l तीनों की separate equation मनाके integrate करेंगे तो भी यही relation निकलेगा यह भी मैंने already concept video में analyze करके बता रखा है so थोड़ा सा इन चीजों को दिमाग में रखें integration method is quite lengthy G advance में finally process matter करता है what you are calculating यहाँ पे subjective exam नहीं है तो unnecessary long method पे जाने का कोई significance नहीं है तो quickly you can manage with that thank you बोजी it's true and electromagnetic induction के advanced illustration अच्छे से कोपप कर लीजेगा I'll just show you with the book also I think book is available here only अगर आप इस advanced illustration book में देखेंगे तो pointers are very very important अगर मैं देखता हूं for electromagnetic induction this magnetic effect and electromagnetic induction it is page number 339 so variety जो यहाँ पे है इसको एक बार हमको quick analyze करना बहुत जरूरी है because these are extremely useful देखो total 66 illustrations यहाँ पे है and all type of varieties are covered over here आपके आपस बुक नहीं भी है और time कम है आपके पास तो आप quickly into 2 speed के ओपर या x 1.5 speed के ओपर हमारे YouTube channel पे यही सारे illustration देख सकते हो there are many more advanced illustration जिसको भी release नहीं किया गया है वो अलग से additional advanced illustration book आने वाली है तो upcoming जी advanced के students के लिए that will be helpful बट यहाँ पे आप उड़ इस्ट्रोंग ली सज़स्ट की focus on these illustration variety सारी cover हो चुकी है इनको आप अच्छी तरह से देख लीजेगा if we talk about alternating current circuit and power this is important over here अगर एक simple AC circuit की बात करें कि capacitor और resistance को हमने series में connect किया I am not going to talk about the base analysis क्योंकि theory already cover हो चुकी है इस तरह के cases में capacitance की जो reactance है वो maxi लेते हैं 1 by omega c all of you know अब quotients किस तरह क्या आजाता है कोशन ऐसे आजाता है कि अगर यह resistance की जगे एक bulb लगा हुआ है bulb is also equivalent to a resistance तो क्या conditions होंगी जिसमें bulb की brightness कमिया ज्यादा हो सकती है तो अगर आप ध्यान से देखें तो यह EMF यह है तो circuit में जो current flow होगी that current you can simply write EMF divided by Z and Z in this case will be root of R square plus 1 by omega square c square अब आप ध्यान से देखें अगर इसकी angular frequency E will be obviously E naught sine of omega t base logic बता रहूं है omega को आप बढ़ाएंगे यानि source frequency बढ़ाएंगे तो आप यहां देखें omega बढ़ाते हैं तो यह factor कम होता है और अगर यह factor कम होगा तो denominator कम होगा denominator कम होगा तो current बढ़ेगी current बढ़ेगी तो bulb की brightness बढ़ेगी so यहाँ पे bulb brightness if we talk upon तो bulb brightness is proportional to i square क्योंकि obviously यहाँ पे bulb में जो heat produce होगी it is equals to i square r so bulb की brightness i square के proportional है तो by any means capacitance को change करो resistance change करो किस तरीके से काम करोगे तो क्या होगा यहाँ पे bulb की brightness बढ़ेगी लेकिन अगर bulb की resistance को change किया तो यह i square r आ जाएगा i square if r is kept constant तो थोड़ा सा अपने को fundamental level पे theoretical mindset रखना पड़ेगा r ही कम करोगे तो आप सुचोगे current बढ़ेगी brightness बढ़ेगी तो जरूरी नहीं है अभी r बढ़ रहा है तो r बढ़ने से क्या होगा i square r में you need to substitute the value and see whether the value of h is increasing or not that depends साथ में omega और c पे क्या फरका रहा है वो important इसी तरह c की जगे inductor होगा तो क्या होगा so theoretically आपको इस तरह की चीजों को दिमाग में रखना है बहुत ही elementary questions होते हैं तो सरफ सोचने के तरीके अगर आप mind stimulate कर लोगे कि इस तरह से सोचना है तो चीजों में कहीं कोई problem रहेगी नहीं comfortably you can manage आई आगे बढ़ता हैं कुछ और minimum cases है यसी में बहुत ज़्यादा चीज़े नहीं है बढ़ यह देखना जरूरी है let's talk about a case of resonance and series RLC circuit और alternating current this is very very important for all of you कि आप power factor को और power को अच्छी तरह से तो अगर हम बात करें resonance और bandwidth of series RLC circuit this is important mainly bandwidth ज़्यादा काम किये resonance conditions all of your aware resonance condition वो होती है जहाँ पे impedance becomes equal to R और XL equal to XC हो जाता है और current की value circuit में maximum हो जाती है यह चीज़ें शायद आपने पढ़ी होंगी तो यहाँ पे अगर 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 this is what is condition in case of Z and at resonance और at resonant frequency what happens in that situation omega L becomes equals to 1 by omega C तो यहाँ से हमार पास omega resonant आ जाते है 1 by root L C यह तो पहली चीज़ें जिस value के उपर Z equal to R हो जाएगा और current maximum हो जाएगी और आई की जो maximum value होगी that maximum value will be equals to E by R now अगर हम current का function plot करते है now here comes another concept which is very important with angular frequency graph इस तरह का आता है और omega equal to omega resonance पे omega equal to omega resonance पे current की value maximum हो जाती है circuit में और circuit becomes purely resistive यहाँ तक तो base idea आप लोगों को है अगर आपने fundamental theory पड़ी है हमारी reason checklist में भी क्या आप अगर हम half power frequencies की बात करें ऐसी frequencies omega 1 और omega 2 जहाँ पे current का value i max by root 2 हो जाता है why i max by root 2 चोई अगर current 1 by root 2 times होगा तो i square half हो जाएगा यह कहें power होता है i max square by i max square into r so i max by root 2 का whole square into r will be half power तो इसलिए omega 1 and omega 2 are called half power frequencies so अगर आप यहाँ पे इसको 1 by root 2 times करेंगे तो आप realize करेंगे यह तब होगा और we can write at omega 1 and omega 2 z की value जब root 2 r होगी तब होगा तो यह तब होगा जब omega l minus 1 by omega c will be equal to plus minus r क्योंकि आप इसको root 2 करोगे तो यह दोनों बराबर होने चाहिए और square का under root लोगे तो आएगा plus minus r तो omega 1 और omega 2 की 2 conditions निकल का हैंगी यह यह कह सकते हैं omega 1 l minus 1 by omega 1 c is equal to minus r and omega 2 l minus 1 by omega 2 c is equals to plus r correspondingly we will calculate the values of omega 1 and omega 2 let me continue on the next sheet पोजी clear करो thank you बोजी so इसको अगर इन equations को देखें तो this quadratic equation in omega 1 and omega 2 अब जब values निकलेंगे तो यहां से omega 1 की value आ जाएगी minus r by 2 l plus root of r square by 4 l square minus 1 by lc values याद रख लोगे क्योंकि these are to be kept on your tips minus की बजाए बस फरक यहां पे plus होगा this r by 2 l plus root of r square by 4 l square minus 1 by lc i am just leaving the calculation part for you आप चाहें तो solve करके निकाल सकते हैं omega 1 omega 2 आगए तो अब जो यहां पे bandwidth की जब हम बात करते है bandwidth of rlc circuit तो bandwidth होती है यहां पे delta omega which is written as omega 2 minus omega 1 यह जो हमने graph की बात करी थी इस graph में this change in difference in the two frequencies जिसके बीच में power more than 50 percent of the maximum power रहेगी that is what we call bandwidth this is called delta omega और इसका value आप निकाल होगी आजाएगा मार पास r by l इसी के ओपर based a core factor हम define करते हैं that we call as quality factor this is also very important for you to understand quality factor हम को यह बताता है कि what will be the quality of that rlc circuit in terms of communication और broadcasting of signals तो quality factor दिस लिंक्ड विद quality of broadcasting signals कई instruments क्या करते हैं इस चीज़ को छोड़ देते हैं क्योंकि लगता है communication system हमारे g advance के slivers में नहीं है तो let us leave it ऐसा नहीं है बेटा comprehension में आ सकता है quality factor is a part of ac so you need to keep in mind quality factor is the resonant frequency divided by bandwidth आप इसको f r upon delta f भी लिख सकते हैं f is omega r upon 2 in that way we can calculate so quality factor यहां पर आ जाएगा omega r into l by r जिसको हम x l by r भी लिख सकते हैं this inductive reactance at resonance conditions यह चीज़ आप जहान रखेंगे और omega r की value 1 by root lc भी अगर अपन डालता है जो अभी अपने निकाली थी यह दिख्वा भी अभी अपने omega r 1 by root lc निकाली थी if you substitute so this becomes 1 by r root of l by c this is also the function which represents quality factor इसकी depth में अभी जाने की जुरुवरत नहीं है कि actually quality factor से quality determine कैसे होते है that's not in our slivers but यह expression सारे काम के हैं तो यह आप ध्यान में रखेंगे और echo term होते है that is selectivity of rlc circuit selectivity यह बताती है हमको की circuit कितना selective है in terms of broadcasting of a communication signal मलग कितना easily हम tune कर सकते है जैसे आप radio की नौब घुमा की channels को tune करते हो तो जिस channel की selectivity अच्छे हो quickly tune होगा FM channels जैसे आप tune करते हो instantly you get a crystal clear voice तो selectivity is basically represented by the peak of circuits यह जो भी अपने graphs की बात करी मान लोग अलग अलग तरह के graph है 1, 2 और 3 तो 3 एक sharp peaked है sharp peak के अंदर bandwidth कम होगी quality factor हाई होगा तो इसकी 3 की we can say selectivity of 3 is greater than selectivity of 2 is greater than selectivity of 1 इसके बारे में communication signal को आप अगर understand करेंगे concept video में पढ़ते हैं तो काम हाईगा बट G-Advanced Point Office से उतना depth में अभी जाने की जुरूरत नहीं है वीडियो में transformer बहुत अच्छे से मैंने cover कर दिया और checklist के अंदर भी base points हैं तो आप एक बार अच्छे से review कर लीजिए और section को पूरी तरह से wrap कर लीजिए because चीजें जिती भी मैंने लिए उनका purpose था कि आपका brain evolve हो और सोचने के तरीके enhance हों की चीजें सामने आती हैं तो उनको कैसे देखा जाता है that's more important बागी तो पढ़ने को इतनी चीजें जिसके limit नहीं है upcoming courses भी physics galaxy channel के उपर आने वाले हैं तो I think you'll enjoy with the high level of physics from the very elementary physics concept video जाम basic से start करके advanced level पर जाते हैं तो stay tuned with physics galaxy books as well as our channel अभी तक join नहीं किया है तो telegram channel और हमारी mobile app को भी join करो lot of things you are going to get wish you all the best